Hello everyone, knowledge of science में आप सबका स्वागत है। नॉलेज ऑफ साइंस में आज हम जिस रोग के बारे में समझेंगे वो है गमोसिस या फुट रॉट ऑफ सिट्रस, यानी citrus gummosis या इसको फुट रॉट भी कहते हैं। ये रोग जो है एक फंगस से होने वाला है, जो कॉम्प्लेक्स फंगस काम करते हैं इस रोग में, इसीलिए इसको यहाँ पर लिखा हमने फाइटोपथोरा स्पीसीज। इसमें कौन कौन से Phytophthora palmivora, Phytophthora parasitica, Phytophthora citrophthora, Phytophthora cactorum, Phytophthora syringae. मगर जो इंडिया में फाइटोपथोरा पाल्मीवोरा और फाइटोपथोरा पैरासिटिका ये जो स्पीसीज हैं इसकी फाइटोपथोरा की, वो citrus gummosis disease करने में इम्पोर्टेंट रोल अदा करती हैं। इस रोग के लक्षण वाटर सोक्ड पैचेज के रूप में आपको जो ग्राउंड के पास, यानी ज़मीन का, ये ज़मीन है, ये ज़मीन के पास का जो एरिया है, इस एरिया में आपको तने पे वाटर सोक्ड पैचेस देखने को मिलेंगे। इसमें जो छाल है वो सूख जाती है और सूखने के बाद क्रैकिंग हो जाती है। जैसे यहाँ देख सकते हो, ये छाल सूख गई और ये फटने लगी है। यहाँ पर देख सकते हो ये छाल सूख गई और इसमें ये जो गम है, गम सूख गया है इसका, और ये क्या फटने लगा है, ये देख सकते हो। और इसमें गम जो है लगातार निकलता रहता है। इस डिजीज़ के वजह से इसमें ये जो गम है वो निकलता रहता है, इसी वजह से इस रोग का नाम गमोसिस पड़ा, यानी citrus gummosis रोग ये लगातार गाद निकलने के वजह से पड़ता है। और इस रोग का जो इन्फेक्शन है वो रूट तक भी चला जाता है। और आप समझते हो जब फाइटोपथोरा ग्राउंड के पास तो है ही, जब ये जड़ में चला जाएगा तो क्या करेगा, ये इस पूरे प्लांट को डाई कर देगा या पूरा प्लांट मर जाएगा। जो इन्फेक्टेड प्लांट होता है उसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा होगी। आपको बहुत सारे फ्लावर और बहुत सारे फ्रूट देखने को सिट्रस प्लांट पे मिलेंगे। और होता क्या है इसमें, हेवी फ्लावरिंग फ्रूटिंग होने के वजह से भी इसमें आप सोचोगे वो प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, नहीं। वो क्या होता है, जो फल होते हैं वो छोटे रह जाते हैं और अंडर डेवलप्ड रह जाते हैं, और मैच्योरिटी से पहले यानी ये पकने से पहले ही टूट के गिर जाते हैं, इसीलिए इसका प्रोडक्शन क्या है, लॉस हो जाता है।
इसके माइसीलियम की बात करें तो ये इंटरसेलुलर विद हॉस्टोरिया होता है। हॉस्टोरिया और इसमें जितने टर्म्स आते हैं उनके बारे में ज़्यादा जानने के लिए यहाँ आई बटन होगा, वहाँ पर क्लिक कर सकते हो या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हम लिंक दे देंगे। तो इंटरसेलुलर विद हॉस्टोरिया, इंटरसेलुलर क्या होता है, जैसे ये एक सेल है और ये एक सेल है, तो इसका माइसीलियम इसके बीच में ग्रो करेगा, ना कि इसके अंदर। अंदर वाले को बोलते हैं इंट्रासेलुलर। और यहाँ पर ये क्या एपोरोसोरिया बनाएगा, उभरी हुई स्ट्रक्चर, और ये नीचे पेग लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा इस प्रकार से, और यहाँ से न्यूट्रिशन लेगा, इसको बोलते हैं हास्टोरिया। स्पोरेंजियोफोर्स जो है वो सिंपल होता है या सिम्पोडियली ब्रांच्ड होता है। सिम्पोडियली ब्रांच्ड का मतलब इस प्रकार से 90 डिग्री पे ब्रांचिंग पाई जाएगी। स्पोरेंजियोफोर्स है उसमें बनते हैं स्पोरेंजिया जो पेपिलेट होते हैं, पेडिसिलेट होते हैं और उनका शेप जो है वेरी करता है और ये पायरीफॉर्म होते हैं। इसमें जू स्पोर जो है बाइफ्लैजिलेट होता है और स्पोरेंजिया के अंदर बनता है। मान लो ये स्पोरेंजियोफोर है और इसके अंदर ये स्पोरेंजिया छोटे-छोटे बने और इसके अंदर बनेगा इस प्रकार से जू स्पोर, और जू स्पोर क्या होंगे, बाइफ्लैजिलेट, यानी एक फ्लैजिला ये इधर पाया जाएगा, एक फ्लैजिला ये इधर पाया जाएगा, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, बाइफ्लैजिलेट। और उसका ऊ स्पोर जो है, इसमें सेक्सुअल जो स्टेज होती है उसमें ऊ स्पोर बनते हैं और ऊ स्पोर बनता है वो गेमिटेंजियल कांटेक्ट के द्वारा बनता है। तो इसमें जितने भी पायरीफॉर्म, पेपिलेट, ये सब पहले हम डिस्कस कर चुके हैं, आप पिछले लेक्चर में देख सकते हैं, या तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ पर आप देख सकते हैं इनका मतलब क्या होता है, फ्लैजिलेशन क्या होता है, स्पोरेंजिया क्या होता है, स्पोरेंजियोफोर क्या होता है। पैथोजन यानी फाइटोपथोरा जो इसका फंगस है वो सॉइल में सर्वाइव करता है, यानी ये सॉइल बॉर्न डिजीज है। और इसका जो प्राइमरी इनाकुलम ये ऊ स्पोर या क्लेमाइडो स्पोर, सेक्सुअल स्पोर स्टेज के केस में ऊ स्पोर और एसेक्सुअल के केस में क्लेमाइडो स्पोर के रूप में ये सॉइल में सर्वाइव करता है। और इसका जो सेकेंडरी इनाकुलम है वो यानी जो प्राइमरी इनाकुलम है, प्राइमरी इनाकुलम से बनेंगे स्पोरेंजियोफोर, स्पोरेंजिया और जू स्पोर। तो जो स्पोर जो है वो सेकेंडरी इनाकुलम का काम करता है और रेन वाटर या बरसात या जो हम इरिगेशन देते हैं उसके वजह से एक पेड़ प्लांट से दूसरे जो नींबू का प्लांट है वहाँ जाएगा। इसमें जो सेकेंडरी स्पोर हमने बताया स्पोरेंजिया या जू स्पोर होता है, यही करता है सेकेंडरी इन्फेक्शन, यानी एक हेल्दी प्लांट से यहाँ पर जो है वो वो स्पोर या क्लेमाइडोस्पोर प्राइमरी इनाकुलम के रूप में काम करेगा और यहाँ पर जो इधर से बनेगा वो क्या, सेकेंडरी इनाकुलम स्पोरेंजिया और स्पोरेंजियो स्पोर बनेगा और यहाँ पर सेकेंडरी इन्फेक्शन करता है। आप देख सकते हो ये कुछ इमेजेस जो बड़ी हैं, यहाँ पर देखो गम निकल रहा है और आपको क्रैकिंग ये देखने को मिल रही है। या फिर यहाँ पर देखो ये गम निकल रहा है और इसमें ये हल्की हल्की फट रहे हैं। या फिर और आगे आपको देखने को मिल सकता है इस प्रकार का ये गम। इस गोंद के निकलने के वजह से ही इसको गमोसिस बोलते हैं, citrus gummosis. और ये ज़मीन के करीब में लगता है इसीलिए इसको फुट रॉट भी बोलते हैं। यहाँ पर देख लो ये पूरा का पूरा जो है तना है उसको बर्बाद कर दिया। ये आर्चर्ड है सिट्रस का। तो इसी प्रकार से जो बढ़िया किसान हैं वो इसी प्रकार से ग्रो करते हैं। और अगर इसमें डिजीज ये लग गया तो ये इसमें फैलेगा, ये इसमें फैलेगा, ये इसमें फैलेगा। और सिंचाई किए हो तो पता लगता है इधर से इधर इसमें आ गया, या बरसात में बरसात के पानी से इधर से इधर आ गया, तो ये क्या करता है धीरे धीरे पूरे आर्चर्ड को कवर कर लेता है। उम्मीद है आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। जुड़े रहने के लिए thank you, thank you very much.